என்ன என்ன அழிக்கிறதுக்கு பல்லாயிரக்கணக்கான பொய்யை பேசுவாங்க. அதுக்கு மேல நான் எத்தனையோ நாடகம் போட்டு அவங்களை ஒழிச்சுக்கிட்டுவேன். இது என்னுடைய
ये आवाज़ है वीरप्पन की, जो एक समय में भारत का मोस्ट वांटेड मैन हुआ करता था। उसने 20 साल में तमिलनाडु और कर्नाटक के सरकार को चैन के साथ बैठने नहीं दिया, जिस पर 2000 से अधिक हाथियों और करीब एक सौ चौरासी लोगों को जान से मारने का आरोप था, जिसके माथे के ऊपर में पाँच करोड़ से ऊपर का इनाम रखा गया था। भारतीय अपराध जगत में दाऊद इब्राहिम को छोड़कर इतना बड़ा इनाम किसी के सर पर नहीं रखा गया। 18 जनवरी उन्नीस सौ बावन को जन्मे वीरप्पन के बारे में कहा जाता है कि उसने 17 साल की उम्र में पहली बार एक हाथी का शिकार किया। हाथी को मारने की उसकी फेवरेट तकनीक होती थी उसके माथे के बीचों बीच गोली मारना। वीरप्पन चीजिंग द ब्राइजेंट के लेखक वीरप्पन को मारने के लिए स्पेशल टास्क फोर्स के प्रमुख के विजय बताते हैं।
इनके पास टैलेंट भी था और स्किल भी था। वहाँ कई लोगों के पास बंदूक वो बहुत नॉर्मल चीज़ है, जस्ट लाइक वेस्टर्न वर्ल्ड में this is normal thing. As a boy he was very good sharp shooter. So धीरे धीरे एक जेवी काउंटर एक आदमी थे, वो आइवरी डीलर थे, उन्होंने अपना कंट्रोल में इनको लिया है। हाथी का ट्रंक है ना, वो that is used as a nose to smell. हाथी will put the trunk पीछे और आगे to smell the human being. So he will watch the wind direction and accordingly go very close and shoot. He was a very skilled shooter and that he continued till the end. सारे एम्बुश में बहुत अच्छी तरह प्लान करते थे। शुरू में उनके पास केवल वो बर्मा टाइप का मजल लोडर और ऑर्डिनरी वेपन्स थे उनके पास, हमारा पास एस एल आर और थ्री ओ थ्री पुलिस के पास। फिर भी वो बैकवर्ड और इतना प्रिमिटिव वेपन के साथ उनके एम्बुश बहुत इफेक्टिव था।
वीरप्पन की खूंखारियत का आलम यह था कि एक बार उसने भारतीय वन सेवा के अधिकारी पी श्रीनिवास का सिर काट के अपने साथियों के साथ फुटबॉल खेलने लगा।
श्रीनिवास बहुत फर्स्ट क्लास ऑफिसर थे, आईएफएस का गोल्ड मेडलिस्ट थे। हर एक हंट में जाते थे, केवल रेड का डिपेंड नहीं किया इन्होंने, वहाँ जाके एक हॉस्पिटल खोला। सो इसमें बहुत पब्लिक का गुडविल इन्होंने कमाया। वीरप्पन इसको देख के डर गया। उस ज़माने में, उस वक्त, उसी महीने में एक बहुत बड़ा रेड भी इन्होंने किया, करीब एक टन का पूरा सैंडलवुड चंदन इन्होंने पकड़ा और उसमें बीस का, बीस और पच्चीस लोग इन्होंने अरेस्ट किया। इसके बाद में कीर्ति चक्र भी मिला। इन्होंने वीरप्पन का ब्रदर है एक अर्जुनन, उनको कल्टीवेट करके उनको समझाया कि वीरप्पन सरेंडर करना चाहिए। वीरप्पन ने कहा मैं भी सरेंडर कर दूंगा। इन्होंने मान लिया, पूरा बिलीव करके इन्होंने एक पर्टिकुलर जहाँ मीट करने के लिए जा रहे थे। धीरे धीरे हर एक 10-15 मीटर में एक एक आदमी ड्रॉप करके पीछे चले गया। फाइनली केवल एक विलेज का लीडर हेडमैन था इनके साथ, वो भी अचानक एक पूल पॉन्ड के नीचे नज़दीक आके वहाँ वो ड्रॉप कर दिया। फाइनली केवल श्रीनिवास रह गया। फिर ये पूरा लोग वो बुश के बाहर आके इनको ये कर दिया। उनका फ्रेंड एक शंकर बिद्री जो बाद में एसटीएफ का लीडर थे, वो हेड को एक दो साल के बाद वो हेड को वो डिटेक्ट किया। It's very brutal, brutal murder it was. The witnesses were saying that they were playing like football की तरफ, वो they were kicking it around.
आपने क्रूरता का बहुत सारे उदाहरण सुना होगा, लेकिन आपने किसी लुटेरे या डाकू ने अपने आप को बचाने के लिए अपनी नवजात बेटी की बलि चढ़ा दी हो, उसकी रोने की आवाज़ से उसके ठिकाने का पता ना चल जाए। वीरप्पन ने कुछ महीने की बच्ची को आवाज़ की हमेशा के लिए बंद करने का फैसला कर लिया।
उसमें केवल वीरप्पन का वाइफ मना किया, वो बहुत अफेक्टेड थे इस इंसिडेंट में। जब बच्चे रोते हैं, वो अंग्रेज में कहते हैं वो साउंड का डेसिबल, ये करीब 110 का डेसिबल है। थंडर क्लैप इज 120, केवल इससे 10 डेसिबल ज़्यादा। आप सोच सकते हैं कि ये, ये जंगल के अंदर अगर बच्चे का 110 डेसिबल का आवाज़ करीब 2 किलोमीटर 3 किलोमीटर तक एक को कर सकते हैं। सो उस वक्त हमारा एक बहुत फेमस ऑफिसर थे संजय अरोरा, एसटीएफ का, तमिलनाडु एसटीएफ पीछे पीछे पीछे, ये तो इनके साथ करीब 100 आदमी थे, औरतों भी थे, बच्चे भी थे और बाकी लोग भी, नौजवान भी थे और बुज़ुर्गों भी थे। ये इतना बड़ा मुगल आर्मी जैसे उतना टेल के साथ वो जा रहे थे, इसलिए इनका थोड़ा डर आ गया कि अगर ये टाइप का बच्चे का बिहेवियर हो गया तो, क्योंकि पता नहीं सकता कब बच्चे रोने वाला है, कोई अलार्म को कोई एडवांस नोटिस नहीं मिलेगा। इसलिए उन्होंने एक बार ये हो गया था, लोग इधर उधर देख रहे थे बाकी लोग। सो वीरप्पन ने आदेश दिया, एक मिडवाइफ, मतलब एक चिन्ना पुल्ले करके एक मिडवाइफ, मतलब जो पहले इनका डिलीवरी वगैरह मदद किया, वो उनके तरफ दे के उन्होंने इशारा दिया। सो उनके पास कोई अल्टरनेटिव नहीं था। सो दिस हैपन. ये आने के बाद ये नहीं है कि बाकी इंडिया में भी कहीं जहाँ में हमने इन्फेंटिसाइड के बारे में सुना है, लेकिन ये इंसिडेंट प्योरली टैक्टिकल डिसीजन उन्होंने किया। अपना बेबी को भी सैक्रिफाइस करने तैयार है just to protect himself.
Veerappan राष्ट्रीय स्तर पर कुख्यात हुआ जब उसने उन्नीस सौ तिरानवे में मिनी गुड फ्राइडे के दिन घात लगाकर पुलिस पर हमला कर दिया, 21 पुलिसकर्मियों को मार डाला। उन्नीस दल के एक सदस्य अशोक कुमार बताते हैं।
रैम्बो गोपाल कृष्णन के दल को निशाना बनाने के लिए वीरप्पन ने सड़क पर 10-10 फीट की दूरी पर 14 गड्ढे खोद रखे थे।
उन गड्ढों में विस्फोटक रखे हुए थे जिनको 12 वोल्ट की कार बैटरी से जोड़ा गया था। जैसे ही विस्फोट हुआ, बस के नीचे की ज़मीन दहली। तीन हज़ार डिग्री सेल्सियस का तापमान पैदा हुआ। आगे जा रही बस हवा में उछली और पत्थरों, धातु और कटे फटे मांस के लोथड़ों का मलबा एक हज़ार किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ज़मीन पर आ गिरा। दृश्य इतना भयानक था कि दूर चट्टान की आड़ में बैठा वीरप्पन भी कांपने लगा और उसका पूरा शरीर पसीने से सराबोर हो गया। थोड़ी देर बाद जब मैं वहाँ पहुँचा तो मैंने 21 क्षत विक्षत शवों को गिना। हमने शवों और घायलों को पीछे आ रही बस में रखा। लेकिन इस बदहवासी में हम अपने एक साथी सुकुमार को वहीं छोड़ आए, क्योंकि वो छिटक कर कुछ दूरी पर जा गिरा था। उसका पता तब चला जब बस वहाँ से जा चुकी थी। कुछ ही देर में उसने दम
सन 2000 में दक्षिण भारत के मशहूर अभिनेता राजकुमार का अपहरण कर लिया और 100 दिन से अधिक दिनों तक वीरप्पन के चंगुल में रहा। इस दौरान कर्नाटक, तमिलनाडु राज्य सरकार को घुटने पर ला दिया। कर्नाटक के तत्कालीन मुख्यमंत्री एस एम कृष्णा बोले,
Veerappan has said that we should go to the International Court of Justice for settling Kaveri dispute. We have said no. Veerappan said that Tamil should be the second language of Karnataka. We have said no.
जून 2001 दिन में 11 बजे वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी विजय कुमार की मोबाइल की घंटी बजी। स्क्रीन पर फ्लैश हुआ अम्मा। उन्होंने जयललिता का नाम अम्मा के नाम से सेव कर रखा था। जयललिता सीधे पॉइंट पर आई।
हम आपको तमिलनाडु स्पेशल टास्क फोर्स का प्रमुख बना रहे हैं। इस चंदन तस्कर की समस्या कुछ ज़्यादा ही बढ़ गई है। आपको आपके ऑर्डर्स कल तक मिल जाएँगे।
एसटीएफ का प्रमुख बनते ही विजय कुमार ने वीरप्पन के बारे में खुफिया जानकारी जमा करनी शुरू कर दी। पता चला कि वीरप्पन की आँखों में तकलीफ है। अपनी मूछों में रंग लगाते वक्त उसकी कुछ बूंदें झटक कर वीरप्पन की आँखों में गिर गई।
Veerappan was very fond of sending audio tapes और विजुअल टेप्स। एक बार उन्होंने नौ घंटे का इंटरव्यू भी दिया टीवी को। बीच में कई बार उन्होंने ऑडियो टेप्स गवर्नमेंट ऑफिसर के लिए और अपना फैमिली के लिए वो, वो टाइप का आदत उनके पास था। उस एक टेप का अंदर ऑडियो विजुअल टेप में वो कुछ पढ़ने के लिए वो कोशिश कर रहा था, लेकिन हमें लग रहा था थोड़ा हाइस में स्ट्रेन है। सो वो पहले हिंट तब भी मिला है। बाद में एक रूमर शुरू हो गया कि बहुत बीमार हो गया। वहाँ का local quack village village doctor type का उनके पास जाके इन्होंने गैस्ट्रो एंट्रेस का भी कुछ लिया है। एक हमारा पास एक इन्फॉर्मेंट आया। हमारा पास इन्फॉर्मेंट कैसा है, पैसा दे के हमने उनको नहीं रिक्रूट किया, केवल फ्रेंडशिप के लिए हमारा कहीं कांस्टेबल को हमने पावर दिया है। पावर दिया मतलब अगर आपका पास इन्फॉर्मेशन है मैं सीधा मेरे पास आ सकते हैं, नहीं तो हमारा एसपी साहब बहुत इंपॉर्टेंट ऑफिसर कन्नन, कन्नन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। इसमें ये कांस्टेबल पांडे कन्नन अपना फ्रेंडशिप का वजह से ये कांटेक्ट उनको मिला है। क्यों क्यों मिला है? पहले इनको कुछ छोटी सी फेवर इन्होंने किया है।
वो ग्रेटिट्यूड के लिए इन्होंने रिटर्न में एक अचानक एक दिन एक इन्फॉर्मेशन दिया, क्योंकि वीरप्पन का ज़्यादा सिक्योरिटी कॉन्शियस बहुत बढ़ गई। उनके पास अपने आदमी केवल चार आदमी थे। ये क्यों हुआ? ये ये बहुत डर गया। ये राजकुमार का ऑपरेशन के बाद फोर्स का डिप्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा हो गया, इसलिए इनको एरिया ऑफ मूवमेंट बहुत रिस्ट्रिक्ट हो गया। जब एक रिस्ट्रिक्ट हुआ, हमने एक स्पेशल ऑपरेशन उस इलाका में हमने चलाया। हमारा टीम का साइज़ हम कम कर दिया। जब हम लोग बहुत बड़ा संख्या में जा रहे थे, एक प्लेटून मतलब तीस आदमी और एक कंपनी नब्बे और एक सौ आदमी, इमीडिएटली हम लोग विजिबल थे, वो लोग इमीडिएटली हाइड कर रहे थे। इसको ठीक करने के लिए हमने अपने अपने लोगों से बात करके हमने कहा उनका तरफ कितना लोग हैं, उन्होंने कहा चार लोग हैं। क्यों फिर हाँ, हम क्यों इतना बड़ा संख्या में जाने का क्या प्रोवोकेशन कारण है?
तो आपने छोटे
When we made the team small, एक ऑपरेशन इनंडेशन मतलब फ्लडिंग, पूरा पानी भर के वो इलाका से सबको फ्लश आउट करना, वो फ्लशिंग आउट में ये थोड़ा अनसेटल हो गया। उस वक्त इन्होंने बाहर का आदमी एक आदमी को ढूंढ रहे थे। तब हमारा कांटेक्ट आदमी, उनका नाम हमने रखा ट्रेडर। वो ट्रेडर को एक दिन उन्होंने रोड में इंटरसेप्ट करके ट्रेडर से मदद उन्होंने मांगा था। ट्रेडर बाद में दो महीने के अंदर पांच बार कंटिन्यूसली उनसे मुलाकात किए हैं। हर एक वक्त कुछ ना कुछ प्रोग्रेस हो रहा था। So trader was our first contact.
Veerappan के लिए जाल बिछाया गया, क्योंकि उसकी आंखों के लिए सेठ जंगल से बाहर निकाल निकाला जाए, उसके लिए उस एम्बुलेंस का इंतजाम किया गया जिस पर लिखा था एसपीएस हॉस्पिटल सेलम। उस एम्बुलेंस में एसटीएफ के दो लोग पहले से ही बैठे थे, इंस्पेक्टर वाले दुरई और ड्राइवर सरवनानन। वीरप्पन ने सफेद कपड़े पहन रखे थे और पहचाने जाने से बचने के लिए अपने मशहूर मोछों को छोटी कर ली थी। पूर्व निर्धारित स्थान पर ड्राइवर सरवन ने इतनी जोर से ब्रेक लगाई कि एम्बुलेंस में बैठे सभी लोग अपने जगह से गिर गए।
बहुत स्पीड से आ रहे थे, अचानक ब्रेक मारा। तब मेरे को ना वहाँ से धुआं आया, वहाँ से smoke and smell was coming from the tyre. वो जैसे एयरक्राफ्ट का होता है ना, वो वो टाइप का था। जहाँ पे हमारा पार्किंग लॉट हमने मार्क किए थे, एग्जैक्टली देयर, एक यार्ड के भी फर्क नहीं था। उन्होंने तीन लाइट को भी ऑन कर दिया, लेकिन वो वो लाइट भी बंद करना था ऊपर वाला और फॉग लैम्प, वो भूल गया था, मतलब वो टेंशन में वो नीचे आ गया था। He came running to me, Durai jumped out. That two seconds was the most important of my decision. अगर वार्निंग करने के पहले अगर एक सेकंड का भी कोई गलती हो गया, हम आप सोच लीजिए तीस आदमी का गन्स उनका ऊपर है। हमारा गन का स्पीड आप जानते होंगे कि 600 राउंड्स पर मिनट, मतलब हर एक सेकंड का दस राउंड एक एक। अगर मान लीजिए अगर तीस आदमी में केवल दस आदमी ओपन कर लिया, ten into ten in one second, hundred rounds in one second, it very dangerous.
Luckily that was perfect.
रुकते ही ड्राइवर और बल्ले बुरे ही बाहर भागे। फोन पर आवाज गूंजी, वीरप्पन चारों तरफ से घिर गए हो, अपने आप को सरेंडर कर दो।
वार्निंग के बाद first fire came from that side, from inside, गाड़ी के पीछे तरफ से। और बाद में हमने रिकंस्ट्रक्ट किया है कैसा, क्या, किसने क्या होगा, क्योंकि वीरप्पन का position facing the driver toward that side. This last guy, seat was side seat facing the side. So first round came from here and the sound of the round was something like AK-47. So in reconstruction, it looks like Govindan का फायर था पहले। उसके बाद फिर हमने दोबारा वार्निंग किया, फिर शुरू कर दिया। Total period is not more than 15-20 minutes, इसलिए मैंने कहा 20 साल का हंट 20 मिनट का अंदर कंप्लीटली खत्म हो गया।
कुछ 380 राउंड चलाए गए। आश्चर्य की बात यह है कि वीरप्पन को इनमें से सिर्फ दो गोलियां लगी। 60 के दशक में जब फ्रांस के राष्ट्रपति दगाल की कार पर 140 गोलियां बरसाई गई थी तो उनमें से सिर्फ 7 ही गोलियां उनके कार पर लगी थी। मैंने विजय कुमार से पूछा कि बाद में जब आप एम्बुलेंस, उस समय क्या वीरप्पन जिंदा था?
थोड़ा very little breathing was there. I could see that he was struggling. उनको only two bullets had hit him. One bullet was in the face and it must have hit the nerve in the back, uh, which connects to the optic nerve or something. So when sensitive parts are hit, the life will be normally switched off very fast. He had very little life, I think. So, but we still sent him to the hospital.
यह सीन इन होने में थोड़ा वक्त लगा। उन्होंने वीरप्पन खत्म कर दिया। जैसे ही उन्हें एहसास हुआ, विजय कुमार को उनके दल ने कंधे पर उठा लिया। इसके बाद उन्होंने नाना और दौड़ई को कंधे पर उठ-, उठाकर उछाला गया। विजय कुमार तेज कदमों से स्कूल की सीढ़ियां चढ़ते हुए ऊपर छज्जे पर जा पहुंचे। वहां से उन्होंने मुख्यमंत्री के ललिता को फोन लगाया और उनकी सचिव शीला बालाकृष्णन फोन उठाती है। बोली, मैडम तो सोने चले गई। पर विजय कुमार ने कहा कि मैं जो, मैं जो उन्हें बताऊंगा उसे सुनकर वो खुश हो उठेंगी।
I jumped, uh, ran double steps at a time. Actually, my leg was a little cramped because I was sitting in the same position. I've got this muscular, uh, proneness to थोड़ा muscular cramps type का। उस वक्त भी मैंने थोड़ा उसके साथ मैंने उठ के वहाँ अंदर गाड़ी के नज़दीक जाके उनको देखा है। उनको बाहर लेने के बाद वो नीचे ज़मीन में थे। मैंने कहा जल्दी इनको कर दो, लेकिन उनका मुंह शेव करके, थोड़ा शेव मतलब एकदम नहीं, थोड़ा सा ट्रिम करके बहुत छोटा था। Main, the main part of Veerappan is his mustache. It's like a cobra's hood. Hood of a cobra. The main identity is that big thing. So without that, he was looking very ordinary. But, uh, after the thing was removal, I ran up the steps. I sat down on the parapet with my feet towards the road, watching the vehicle, cocoon. Then I made the call.
और क्या पहला शब्द आपने क्या कहा?
Madam, uh, we got him. She never asked whether he is alive, dead, no description. She asked, uh, what is the safety of your man? Are your men safe? I said, everybody is safe.
Phone काटने के बाद विजय कुमार अपनी जीप की तरफ बढ़े। उन्होंने एम्बुलेंस पर आखिरी नजर डाली। उसकी छत पर लगी, लगी नीली बत्ती अभी भी घूम रही थी। दिलचस्प बात यह था कि उस पर एक भी गोली नहीं लगी थी। अंततः उसे स्विच ऑफ किया गया। बुझी हुई बत्ती मानो यह कह रही है कि मिशन अटेम्प्ट ले। तो ये थी वीरप्पन की कहानी।